जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे Types of Operating System, कितनी टाइप्स के Operating System होते हैं और उसका क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, उनके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि Operating System क्या होता है, वो पहले जान लेते हैं। Operating System क्या होता है? Operating System एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर पिछले वीडियो में हम चर्चा किए थे, डिस्कस किए थे सॉफ्टवेयर के बारे में और Types of सॉफ्टवेयर में। तो Types of सॉफ्टवेयर में हम बताए थे आपको कि सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है और सिस्टम सॉफ्टवेयर में ही Operating System होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर एक तरह का एक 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 क्या है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है। Operating System किस टाइप का सॉफ्टवेयर है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। An operating system can be defined as an interface between user and hardware, यानी कंप्यूटर यूजर और हार्डवेयर के बीच ये क्या करता है, इंटरफेस करता है, यानी कि एक मीडिएटर की तरह काम करता है कंप्यूटर हार्डवेयर और यूजर के बीच। Operating System एक मीडिएटर की तरह काम करता है। अगर कंप्यूटर हार्डवेयर और यूजर रहेगा और Operating System नहीं रहेगा तो इसमें मतलब काम हो ही नहीं सकता है, यानी दोनों इंटरेक्ट नहीं कर पाएगा, यानी कि वो काम एग्जीक्यूट मतलब कोई भी टास्क एग्जीक्यूट नहीं कर पाएगा। अगर बात करें तो यहाँ पर एक तरह के आप बोल सकते हैं कि एक ट्रांसलेटर की तरह काम करता है कि कहीं पर आप देखेंगे कि कोई एक ऐसा बंदा है जो हिंदी नहीं जानता है, हिंदी नहीं जानता है और ये जैसे दो बंदा है, दो बंदा क्या है कि कुछ इस तरह से है कि एक हिंदी जानता है, एक इंग्लिश जानता है, लेकिन ये दोनों बंदा में से क्या है कि जो इंग्लिश जानता है उसको हिंदी समझ में नहीं आता है, जो हिंदी जानता है वो इंग्लिश नहीं समझता है। तो उसके लिए ऐसे बंदों की ज़रूरत है, ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो हिंदी और इंग्लिश दोनों जानता हो। तो वो क्या करेगा कि ट्रांसलेट करके दोनों को समझा देगा कि आप क्या कहना चाहते हैं, वो क्या कहना चाहते हैं। तो कुछ इस तरह से एक मीडिएटर की तरह काम करता है Operating System. तो Operating System का भी काम इसी तरह से है, एक मीडिएटर की तरह। तो उम्मीद करते हैं कि समझ गए होंगे Operating System. हम लोग देखते हैं कि Types of Operating System, कितने टाइप के Operating System होते हैं। ओ एस शॉर्ट में यहाँ पर लिखे हैं। फर्स्ट टाइप जो होता है वो बैच Operating System होता है, second time sharing operating system और third distributed operating system, distributed operating system, network operating system और रियल टाइम Operating System. तो कुछ इस तरह से है। तो हम लोग एक एक करके इसमें डिस्कस करते हैं। बैच Operating System क्या होता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे बैच Operating System क्या होता है। बैच Operating System क्या होता है? The batch operating system will work work to submit similar types of job together, यानी कि एक साथ सिमिलर टाइप को जॉब को क्या करता है, वो सबमिट करता है सीपीयू को। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। बैच, एक बैच बना के काम करता है, इसका नाम से ही काम पता चलता है। आप देखेंगे यहाँ पर जो इसका नाम है बैच Operating System, तो इसके नाम से ही आप आइडिया लगा सकते हैं कि इसका काम क्या होगा। इसका काम क्या है कि बैच, बैच बनाकर ये काम करता है। कोई भी, जैसे कि बहुत सारा जॉब है, बहुत सारा टास्क है, उसको उसका एक बैच बना देता है और वो काम करता है। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि वो कैसे काम करता है।
This type of operating system does not interact with computer systems directly, यानी कंप्यूटर सिस्टम के साथ डायरेक्ट इसमें क्या होता है कि वो इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं। कोई भी अगर यूजर है तो वो क्या मतलब कोई भी मतलब जॉब है वो डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं कर सकता है वो कंप्यूटर सिस्टम के साथ। यहाँ पर अगर देखें यहाँ पर तो जॉब वन है, एक एक यूजर है, यूजर वन है ये, यूजर टू है ये, यूजर टू और यूजर थ्री है। यानी कि यूजर मतलब आप और हम कोई भी हो सकते हैं। यहाँ पर यूजर की जगह पर यूजर फोर है, यूजर फोर है और इस तरह से यूजर एन तक हो सकता है, यानी कि बहुत सारा यूजर हो सकता है, बहुत सारा जॉब है तो बहुत सारा यूजर भी हो सकता है। यहाँ पर एन नंबर तक हो सकता है, इसलिए हम यहाँ पर जॉब एन लिखे हुए हैं। तो कुछ इस तरह से है। अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो एक ऑपरेटर है, ये Operating System क्या है, एक ऑपरेटर है जो क्या करता है कि यहाँ से टास्क को लेता है और ये टास्क को क्या करता है कि इसके अकॉर्डिंग अगर सिमिलर टाइप का जॉब है, अगर ये जॉब वन का सेम काम है, अगर इसका काम है जॉब वन का कि सी प्रोग्रामिंग या पाइथन प्रोग्रामिंग को एग्जीक्यूट करना, या इसका भी काम है सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग को एग्जीक्यूट करना जॉब टू का, तो ये दोनों का दोनों का काम सेम है, तो इसका एक अलग बैच बना दिया गया है, बैच वन और जॉब वन और जॉब टू के लिए एक अलग बैच है। जॉब जॉब थ्री और जॉब फोर के लिए भी एक अलग बैच है जिसका नाम है बैच टू, इसको भी एक बैच में कन्वर्ट कर दिया है और फिर वो सीपीयू को भेज दिया इस जॉब को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी लिखा हुआ the batch operating system works works will be submit similar type of jobs together, यानी कि एक साथ ये सिमिलर टाइप का जॉब को सबमिट करता है सीपीयू को। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। ये एक तरह का ऑपरेटर है, ऑपरेटर Operating System. तो कुछ इस तरह से ये आ, काम करता है। इसके बाद इसका अगर देखें एडवांटेज, तो एडवांटेज क्या है? एडवांटेज कुछ इस तरह से है कि it is easy to manage, it is easy to manage large work repeatedly in batch operating system, यानी कि हम लोग बार बार बहुत लार्ज वर्क को हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें मैनेज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि बहुत सारा जॉब है, बहुत सारा टास्क है, उसको आप मैनेज कर सकते हैं, एक बैच बनाकर आप सीपीयू को सबमिट कर सकते हैं और वो एग्जीक्यूट करेगा। तो कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट है यहाँ पर डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज क्या है बैच Operating System का? Once the job is submitted the user did not have any interaction with it, यानी कि अगर एक बार जॉब सबमिट हो गया तो उसके बाद क्या है कि यूजर इसको इंटरेक्ट नहीं कर सकता है, उस जॉब को फिर से फिर से रिट्राइव नहीं कर सकता है। यानी कि ये यूजर जो यहाँ पर है, आप देख ही सकते हैं कि यूजर वन यहाँ पर है, इसका तो ऑपरेटर को भेजता है, ये ऑपरेटर फिर वहाँ पर बैच बना के फिर सीपीयू को भेजता है। ये दो स्टेप यहाँ पर है। तो आप डायरेक्ट यहाँ से कंप्यूटर सिस्टम से यानी कि सीपीयू से आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से ये है, ये इसका डिसएडवांटेज है। तो डिसएडवांटेज कुछ इस तरह से। सेकंड जो है वो है time sharing operating system. Time sharing operating system क्या है? The time sharing operating system works with the time sharing concept. Time sharing concept में काम करता है टाइम शेयरिंग Operating System. और Here the CPU will provide a same time period to each and every process to complete its task as soon as possible and whether it is a long process और शॉर्ट प्रोसेस। यानी कि शॉर्ट प्रोसेस के लिए हो चाहे लॉन्ग प्रोसेस के लिए, सभी के लिए ये क्या करता है कि सेम टाइम प्रोवाइड करता है, सेम टाइम पीरियड प्रोवाइड करता है हर एक टास्क के लिए। सीपीयू सीपीयू क्या करता है कि हर एक टास्क के लिए, हर एक जॉब के लिए वो क्या करता है, सेम टाइम प्रोवाइड करता है। इसका नाम से भी काम पता चलता है, टाइम शेयरिंग, यानी टाइम टाइम को शेयर शेयर करने का काम करता है। यानी कि सीपीयू क्या करता है कि टाइम को शेयर कर देता है यूजर के बीच कि इतना आपका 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 इतना टाइम लगेगा, आपको इतना टाइम लगेगा कोई भी टास्क को पूरा करने। चलिए हम लोग समझते हैं यहाँ पर फिगर्स में। कुछ इस तरह से ये सीपीयू है और सीपीयू क्या कर रहा है कि हर एक यूजर को एक बराबर टाइम दे दिया हुआ है कि 15 मिनट 15 सेकंड इसका टाइम है, इसका 15 सेकंड है, इसका 15 सेकंड, इसका 15 सेकंड, इसका 15 सेकंड, यानी सभी का क्या है 15 सेकंड टाइम दिया हुआ है। लेकिन क्या हुआ कि इसको जैसे कि यूजर वन है, यूजर वन को क्या हुआ कि ये 15 सेकंड का टाइम दिया हुआ है, लेकिन इसको 5 सेकंड ही टाइम लगा, 10 सेकंड नहीं लगा, यानी 5 सेकंड में इसका काम पूरा हो गया। तो बचा हुआ जो 10 सेकंड है, ये 10 सेकंड सभी को प्रोवाइड कर देगा, इसको इसको, यानी जितने भी यूजर है ना, सभी यूजर को ये प्रोवाइड कर देगा, सेम सेम यूजर में वो क्या कर देगा, बराबर बराबर टाइम पीरियड बांट देगा। तो कुछ इस तरह से ये डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूट करता है और अपने टास्क को कंप्लीट करता है। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है टाइम शेयरिंग Operating System. इसका एडवांटेज देखते हैं, एडवांटेज क्या है। इसका एडवांटेज है if the process of an task is completed, यानी कि अगर एक प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है एक टास्क का, तो then the time time between between the other task increases, यानी कि दूसरी टास्क का टाइम इंक्रीज टाइम इंक्रीज हो जाता है। यहाँ पर समझते हैं, जैसे कि अगर ये वाला टास्क कंप्लीट हो जाता है पाँच सेकंड में, जैसे कंप्लीट हो गया ये, तो इसके पास क्या हुआ कि दस सेकंड टाइम बच गया। दस सेकंड जो टाइम बचा ना, तो ये दस टाइम दस सेकंड टाइम तो और इधर बांट दिया गया। अगर माना कि दो दो करके, दो सेकंड करके ज़्यादा करके वो बांट दे रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि दो सेकंड इंक्रीज हो गया, इसका दो सेकंड, इसका दो सेकंड, यानी सभी का दो दो सेकंड करके इंक्रीज हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। अगर एक यूजर जितना टाइम पीरियड दिया गया है उससे कम समय में अगर कंप्लीट कर लेता है अपने टास्क को, तो दूसरे टास्क जो जो यूजर दूसरे टास्क को कंप्लीट कर रहा है उसको उसका टाइम पीरियड इंक्रीज हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से इसका एडवांटेज है ये। इसके बाद सेकंड है इसका जो डिसएडवांटेज है, डिसएडवांटेज क्या है, sometimes in this operating system there there may be a problem of the data communication. ये डाटा कम्युनिकेशन में कभी-कभी प्रॉब्लम होता है, ये बहुत ही रेयरली होता है, ये प्रॉब्लम नहीं के बराबर होता है। डाटा कम्युनिकेशन में कैसे प्रॉब्लम होता है कि जैसे ये यूजर है, यूजर के बीच कभी डिसकनेक्ट मतलब कनेक्शन एरर हो जाता है तो फिर वो डिसकनेक्ट हो जाता है। तो इस तरह का इसका डिसएडवांटेज है। इसके कारण से सीपीयू से इंटरेक्शन ये पूरी तरह से गायब हो जाता है, इंटरेक्ट बंद हो जाता है, तो फिर वो दिक्कत होता है। ये इसका डिसएडवांटेज आप कह सकते हैं। इसके बाद क्या है कि नेक्स्ट है यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड डिस्ट्रीब्यूटेड ओएस, इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर, नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूटेड ओएस, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटेड ओएस यानी डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System. ये कैसे काम करता है? Distributed operating system when many computers are interconnected, many computers are interconnected to each other and through a network and for, for the purpose, purpose of sharing their task, then it is called distributed operating system. यानी कि बहुत सारा कंप्यूटर इंटरकनेक्टेड एक दूसरे से जुड़े हुए, मतलब जुड़ा हुआ रहता है, नेटवर्क के थ्रू वो जुड़ा हुआ रहता है और क्या करता है, किस पर्पस के लिए जुड़ा हुआ रहता है, शेयरिंग देयर टास्क, यानी अपने टास्क को शेयर करने के लिए, it is called distributed operating system. उसी को हम लोग क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System कहते हैं। चलिए यहाँ पर एक फिगर के माध्यम से समझते हैं। तो यहाँ पर एक नेटवर्क है और ये नेटवर्क से जुड़ा हुआ है सभी कंप्यूटर्स, कुछ कंप्यूटर्स इस तरह से कनेक्टेड है, यानी कि ये कंप्यूटर वन है, टू है, थ्री है और ये फोर है। ये चारों कंप्यूटर क्या है, मतलब एक नेटवर्क से कनेक्टेड है और ये क्या करता है कि टास्क को शेयर करता है, अपना जो भी टास्क होता है वो टास्क को, जैसे कि यहाँ पर दस टास्क है, दस टास्क नहीं, जैसे यहाँ पर एट टास्क है, यानी कि आठ टास्क है, तो ये क्या करेगा, दो दो करके ये क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा और अपने काम को एग्जीक्यूट करेगा, अपना जो टास्क है उसको एग्जीक्यूट करेगा। इसका एडवांटेज क्या होता है, एडवांटेज कुछ इस तरह से है, if a node is over used the distributed operating system shares, shares that load to other node of the networks. यानी कि क्या है कि अगर, अगर क्या होता है कि अगर कोई नोड में अगर खराबी आ गया या कुछ गड़बड़ हो गया तो वो क्या, क्या करता है कि वो मतलब इसमें क्या होता है कि ओवर यूज्ड हो जाता है, यानी कि अगर, अगर यहाँ पर डिसएडवांटेज में अगर, अगर क्या होता मतलब यहाँ पर हाँ एडवांटेज है ये, तो if the node is over used and misdistributed the operating system shares, distributed operating system shares that the load to other node of the network. Other node of network, इसका कहने का मतलब है कि ये क्या करता है कि अगर एक नोड में ज़्यादा डाटा हो गया, ओवर यूज्ड हो गया, तो वो क्या करता है दूसरे, दूसरे को वो शेयर कर देता है कि यहाँ पर अगर ये काम टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाता है तो ये इधर, इधर शेयर कर देता है और इसको कंप्लीट कर देता है। इसका एक एडवांटेज है ये, है ना, इन टास्क को एग्जीक्यूट कर देता है, ऐसे रु-, रुकता नहीं है टास्क, यानी कंप्लीट हो जाता है। तो ये इसका एडवांटेज है। इसके बाद क्या डिसएडवांटेज क्या है, failure of the main network and will stop the entire communication. यानी अगर इसका मेन नेटवर्क यानी कि ये वाला नेटवर्क अगर किसी तरह से फेल्योर हो गया, अगर ये नेटवर्क फेल्योर हो जाता है, ये, ये नेटवर्क फेल्योर हो जाता है, ये पूरी तरह से इसका कम्युनिकेशन गड़बड़ा जाता है, यानी कि ये, डिस्ट्रॉय हो जाता है, इस तरह से आप बोल सकते हैं। तो ये मतलब कनेक्शन इसका टूट जाता है, कुछ इस तरह से है। इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर, नेक्स्ट है network operating system, network OS. Network operating systems have a server and that connects many other clients client computers, and so we can easily share our files, resources and many more from the server machine to all the machine and which are connected through a server. यानी कि एक क्या है कि नेटवर्क Operating System सर्वर से कनेक्टेड होते हैं। सर्वर भी एक अपने आप में एक मेन कंप्यूटर है, उस कंप्यूटर से कनेक्टेड होते हैं कई कंप्यूटर्स और वो क्या करते हैं, फाइल और सोर्सेज को शेयर कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है network operating system. Network operating system को अगर हम लोग यहाँ पर एक फिगर्स के माध्यम से समझें तो कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं कि सर्वर है, ये मेन कंप्यूटर है, ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये मेन कंप्यूटर है और इस मेन कंप्यूटर में सारा सारा डाटा यहाँ पर स्टोरेज रहता है और सारा टास्क भी यहीं पर लोड होता है और यहीं से इस टास्क को यहाँ पर शेयर किया जाता है, फाइल को शेयर किया जाता है और यहाँ पर भी इस फाइल को इधर शेयर किया जाता है। तो कुछ इस तरह से है। और सर्वर में खास करके ये ये चीज़ प्रोवाइड किया जाता है कि एक स्टोरेज होता है, बैकअप भी होता है, सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करता है ये सर्वर। तो कुछ इस तरह से है, ये इस तरह से काम करता है। इसका अगर एडवांटेज देखें तो एडवांटेज कुछ इस तरह से, network OS provide a security and we need to upgrade only the server machine. इसमें क्या होता है कि सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है और हम लोग को हर एक कंप्यूटर को अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सर्वर में अगर अपडेट किए तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये इसका एडवांटेज है। नेक्स्ट है यहाँ पर डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज क्या है कि if server machine is crashed the automatically the entire entire मतलब इंटायर नेटवर्क या entire computers will be failed, यानी कि मतलब सा, सारा चीज़ ये फेल हो जाएगा। अगर अगर यहाँ पर यहाँ सर्वर कंप्यूटर अगर यहाँ पर गड़बड़ा जाता है या फेल हो जाता है तो ये पूरी तरह से ये क्या होगा, ये पूरी तरह से ये आ, ये नेटवर्क ही, ये कम्युनिकेशन ही इसका डिस्कनेक्ट हो जाएगा, कम्युनिकेशन फेल हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये इसका डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट है यहाँ पर रियल टाइम ओएस, यानी कि real time operating system. Real time operating system क्या है? Real time operating system is a very useful and where we required a quick response. अगर हम लोग को बहुत ही जल्दी क्विक रिस्पॉन्स चाहिए कोई भी आ, कोई भी टास्क का, तो उसके लिए रियल टाइम Operating System सबसे बेस्ट एग्जांपल है, सबसे अच्छा Operating System है जो क्विकली रिस्पॉन्स करता है, क्विकली रिस्पॉन्स देने में सक्षम है। तो कुछ इस तरह से है। For example missile system. Missile system की अगर बात करें तो मिसाइल कहीं लॉन्च करना हो, किसी को मिसाइल फायर करना हो, तो उसके लिए वहाँ पर जो मिसाइल में जो सिस्टम लगा हुआ था वो रियल टाइम Operating System होता है। और एक सिस्टम जो कनेक्ट करने के लिए और एक सिस्टम होता है जो मिसाइल को ऑपरेट करता है, तो उसमें भी उसमें भी रियल टाइम Operating System होता है, वो दोनों कनेक्शन कनेक्ट होता है और क्विक रिस्पॉन्स यानी हर एक मिली सेकेंड का आ, मतलब अपडेट वहाँ पर मिलता रहता है। तो कुछ इस तरह से ये रियल टाइम Operating System काम करता है, यानी क्विकली रिस्पॉन्स करता है। और ये खास करके साइंटिफिक क्षेत्र में खास करके यूज़ किया जाता है स्पेस स्पेस एजेंसी खास करके यूज़ करते हैं। And where the missile has has to be launched and at the certain time, यानी सर्टेन एक निश्चित समय में आप किसी मिसाइल को आप ड्रॉप करना चाहते हैं, लॉन्च करना चाहते हैं, तो फिर रियल टाइम Operating System का यूज़ करना पड़ेगा। हॉस्पिटल में भी यूज़ किया जाता है, अगर कोई भी बॉडी में कहीं पर सर्जरी होता है या कुछ स्पेशल केस होता है तो उसमें भी मतलब हर एक मोमेंट का जानकारी चाहिए, क्विक रिस्पॉन्स चाहिए, तो वहाँ पर भी हॉस्पिटल में भी रियल टाइम Operating System का यूज़ किया जाता है। अगर हम बात करें इन दिस ओ एस यानी operating system, the C P U provides the maximum efforts to its task and with quick response, यानी कि इसमें जो जितना भी जितना भी जो भी मतलब इसमें इसका जो कैपेसिटी होता है वो सारा चीज़ प्रोवाइड कर देता है सीपीयू को, ताकि वो टास्क को बहुत ही अच्छे से एग्जीक्यूट कर पाए। तो ये बहुत ही बहुत ही मतलब पावरफुल Operating System है जो बहुत ही क्विकी क्विकली काम करता है और क्विकली रिस्पॉन्स देता है। इसके बाद इसका एडवांटेज की अगर बात करें तो real time operating system provides a quick response, hence the generally used in scientific engineering, NASA and many more organisation, यानी कि बहुत सारे साइंटिफिक इंजीनियरिंग में नासा और बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। इसके बाद क्या है कि this operating system is a very costly, ये थोड़ा सा कॉस्टली होता है। क्यों कॉस्टली होता है? क्योंकि ये बहुत जल्दी क्विक रिस्पॉन्स देता है, ये पावरफुल Operating System है, जिसके कारण से ये क्या है, कॉस्टली है। इसके बाद इसका टाइप्स भी होता है। टाइप्स कुछ इस तरह से कि hard real time operating system और soft real time operating system. तो कुछ इस तरह से ये Operating System होता है। तो Operating System कुछ ऐसे ही है। आप अभी तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं बैच Operating System को। इसके बाद बैच Operating System के बाद हम लोग डिस्कस किए हैं टाइम शेयरिंग Operating System को, जो टाइम को शेयर करके मतलब सीपीयू क्या करते हैं, सभी यूजर्स के बीच टाइम को शेयर कर देता है और टास्क को कंप्लीट करते हैं। इसका डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System जिसमें कि एक नेटवर्क स्टेब्लिश स्टेब्लिश किया जाता है और कई कंप्यूटर्स को कनेक्ट करके फिर वो टास्क टास्क को क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं और वो एग्जीक्यूट करता है टास्क को। इसका नेटवर्क Operating System है जो एक सर्वर कंप्यूटर होता है और सर्वर से वो कनेक्टेड रहते हैं बहुत सारे कंप्यूटर, और सर्वर से यहाँ पर यहीं से रिस्पॉन्स दिया जाता है, यहीं से फाइल को शेयर किया जाता है और फिर वहाँ पर टास्क को कंप्लीट करते हैं। इसके बाद क्या है, रियल टाइम Operating System है जो सबसे बेस्ट एग्जांपल्स है कि इसमें मिसाइल को ड्रॉप करने के लिए और बहुत ही बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जैसे स्पेस एजेंसी में खास करके इसका यूज़ किया जाता है, हॉस्पिटल में भी यूज़ किया जाता है रियल टाइम Operating System का। तो कुछ इस तरह से ये फाइव टाइप्स का Operating System था जो हम लोग अलग अलग मतलब बारी बारी से डिस्कस कर चुके हैं। इसको उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ अलग एक न्यू टॉपिक को लेकर आएंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपको एक नया टॉपिक बताएंगे। अगर इस चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तक तब तक के लिए बाय।